मैं गरिमा अग्रवाल आप सभी का वंदन करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आइए आज हम सुनते हैं chauth Mata ki kahani. एक साहूकार के एक बेटा और एक बहू थी। बहू पीहर जाती जद उके बाप पूछतो कि के खाकर आई, वह बोलती बासी कुसी खाकर आई हूँ। एक दिन साहूकार को बेटो ससुरा से मिलने गयो तो ससुरो बोलियो कि थे मेरी बेटी ने बासी कुसी क्यों घालो हो। बेटो यो बात आकर माँ ने पूछ्यो तो माँ बोली कि मैं तो ताजी घालू हूँ, चाहे तू आज देख लिए। एक दिन बहू को बाप आयो तो ओजू पूछ्यो कि बेटी के खायो। बेटी बोली कि बासी कुसी खाई। बाप के जाने के बाद धनी बहुत नाराज होयो, बोलो कि मेरे बाप ने क्यों बदनाम करे है, ताजी खाकर बासी कुसी बतावे। जद वह बोली कि थे कुमाओ ना थारा बाप कुमावे, जना बासी कुसी होई कि नहीं। यह सुनकर उको धनी कुमाने चले गयो। एक दिन वह पड़ोसन के आग लाने गई तो देखे तो सब कोई कहानी सुने है। जद पूछी कि यो के करो हो, पड़ोसन बोली कि मैं चौथ की कहानी सुना हा, इसे अंधन होवे बेटा पोता होवे, बारह बरस को बिछड़ो रो धनी मिल जावे। जी के दिन से वह भी चौथ बरत करने लागी। सासू चार भगत खान ने देती, जी को एक बार को हथकार निकालती, एक बार को गाय ने देती, एक बार राखोड़े गाड़ देती और एक बार को चांद ने अर्घ देकर आप खा लेती। अय्या ही चौथ बरत करता बारह बरस होगा। गणेश चौथ सोची कि इन्हें बरत करता बारह बरस होगा, अगर इके धनी ने पाछो नहीं लावांगा तो आपने कलयुग में कुण मानसी। वही रात ने चौथ माता उके धनी ने बोली कि अब तू घरा चलो जा, तेरी औरत तने याद करे है। वो बोलियो कि मैं तो बहुत काम में उलझ रहे हूँ, कहीं जा न सकूंगा। चौथ माता बोली कि दिन उगने के पहले ही चौथ माता को नाम लेकर दोनों गोड़ा मोड़कर बैठ जाइए, देनिया दे जासी लेनिया ले जासी। वो सबेर उठकर यहाँ ही कर्यो तो सारा काम पूरा होगा। घर आन लाग्यो तो रास्ता में एक बूढ़ो सांप दुख के मारे जलने जावे थो, जी को वो उन्हें छिचकार्यो। तो सांप बोलो कि अब मैं तने खाऊंगा। जना धनी बोलियो कि मैं बारह बरस से घरा जाऊं हूँ, जी को मेरी माँ और लुगाई से मिलना न दे, पीछे खा लिए। सांप बोलियो कि कैया विश्वास आवे, तू तो छत पर जाकर पलंग पर सो जासी। वो बोलियो कि सीढ़ियां चढ़कर आ जाए। इतनी कहकर उदास सो घरा आयो, कोई से बोलियो भी कोनी। रात ने छत पर सोने के लिए गयो, एक सीढ़ी में बालू, एक में दूध को कुंडो, एक में पानी को कुंडो और एक में फूल बखेर दिया। रात ने सांप आयो, पहले तो बालू में खूब लोट पलोटा खाया, पीछे सारो दूध फाकी पी गो। फिर फूला की खूब सुगंध ली और छात पे जाने लाग्यो। तो चौथ माता सोची कि आप ही को संकट नहीं टालूंगा तो कलयुग में कोई को नहीं मानसी।
जना उन्हें ढाल से ढककर तलवार से मार दियो, पन थोड़ी सी पूंछ कटकर उकी जूती में गिर गई। पूंछ सोची कि वो जूती पेरसी जद खाऊंगा। जना कीड़िया आपस में बात करी कि इकी लुगाई आपा ने रोजीना चून गेरती, सो इके धणी की रक्षा करनी चाहिए। सगली कीड़िया लाकर पूंछ ने थोती कर दी। उको संकट टल गो। सबेर उठने में देर होगी तो माँ उठान जान लागी। सीढ़ी में खून देकर चिल्लाई, सोची कि मेरो बेटो मर गो। बेटू आकर सारी बात बताई और माँ ने पूछो कि मेरे नाम से कोई पुण्य व्रत करया था के? माँ बोली मैं तो कुछ भी कोनी करी। पन लुगाई बोली कि मैं बारू चौथ थारे लिए करती। माँ बोली कि मैं तो तने व्रत करता कोनी देखी, चारों बखत रोटी देती। बहू बोली कि मैं एक बखत को हथकार निकालती, एक बखत को गाय ने देती, एक बखत को राखोड़े गाड़ती और एक बखत को चांद ने अर्घ देकर खाती। ब्राह्मण की छोरी ने बुलाकर पूछो तो बोली कि हाँ देती। गाय ने पूछो तो बाबी हो गारो भर दियो। राखुड़ो खोद कर देखे तो सोना की जेठ होगी। सारी नगरी में हेलो फिरा दियो कि पुरुष की औरत, बेटा की माँ, दीदा घोड़ा को धीरासी सब कोई व्रत करियो। हे चौथ माता, उन्हें सुहाग दियो विसो सबने दियो। कहता ने सुनता ने हुकारा भरता ने अपने सारे परिवार की रक्षा करियो। bindayakjikikahani। एक विधवा मालन थी, उके एक चार बरस को बहुत सुंदर लड़को थो। मालन की सासू ने बहुत दुख देती। एक दिन सासू दोनों ने घर से निकाल दी। दोनों जना उठ से चला गया। चलता चलता दूर जाकर एक गाछ के नीचे बैठ गया। गाछ के सामने एक बिंदायक जी को मंदिर थो, दुनिया दर्शन करने आती। जी की उन्होंने भी प्रसाद बांट जाती, जी के से उना को पेट भर जातो। दोनों जना बठे ही रहन लाग्या और बिंदायक जी की बहुत सेवा पूजन करना लाग्या। एक दिन मालन सोची कि आप जंगल से फूल लाकर पूजा की सामग्री और प्रसाद बेचा तो आपने बहुत पीसा आन लाग जासी। बे लोग दुकान खोल ली, खूब बिक्री होने लागी। पीछे वे बिक्री करन ताई आदमी राख लियो और आप बिंदायक जी की सेवा पूजा करने लाग गई। धीरे धीरे कमाई और होने लगी तो मकान करा लियो। मुनीम गुमास्ता राख कर बड़ी दुकान खोल ली। लड़का ने पढ़ने भेजन लागी। लड़को पढ़ने जातो बठे राजा की लड़की भी जाती, उसे बहुत दोस्ती होगी। लड़को राजा के घरा भी जाने लाग्यो। जी की वे लड़का ने इतना सुंदर देखकर अपनी भाभिया से बोली कि मैं तो इसे ब्याह करूंगी। भाभिया बोली कि आपा राजा हाँ, यो मालन को लड़को है, इसे ब्याह करने से अपनी इज्जत चली जासी। पर लड़की मानी कोनी, बोली कि मैं तो प्रतिज्ञा कर ली कि इसे ही ब्याह करूंगी। भाभी आपके सास ससुर ने जाकर सारी बात बताई तो राजा बोलियो कि ठीक है, प्रतिज्ञा ही कर ली तो आपा ने करनो पड़सी, और खूब धूमधाम से लड़की को ब्याह करियो, बहुत दायजो दियो। मालन बहुत राजी हुई। बेटा बहू ने आता देखकर पहले बिंदायक जी के मंदिर में धोख दिवाई, पीछे घरा ले आई। सारा गांव में ढिंडोरो पिटवायो कि बिंदायक जी की सेवा पूजा करने से दुखी आदमी भी सुखी हो जावे।
या सुनकर और भी दुनिया दर्शन करने आवे लागी और बिक्री और भी बढ़ने लागी। बेटो काम संभालने लाग्यो, मालन और भी सेवा पूजा करने लागी। बठी ने सासू के अंदाता बैर पड़गा जी के रुलता रुलता एक दिन अठे आगा। आकर लड़का ने बोली कि मैंने नौकरी राख ले, खाली रोटी कपड़ा दे दिए, मैं सारो काम कर दूंगी। लड़को राख लियो। दोनों एक दूसरा ने पहचाना कोनी। मालन थोड़ी देर में पूजा करके आई, देखे तो सासू काम करे है। सासू ने पूछी कि थे अठे कईया काम करो हो, तो सासू बोली कि अठे को सेठ मने नौकरी राखी है। जद बहू बोली कि सासू जी यो तो थारो ही पोतो है या बहू है, यो आपनो ही मकान है, थे तो माने काट दिया था पन बिंदायक जी मारी लाज राखी है। सासू बहुत शर्मिंदा होई, बोली कि मेरी करनी में भोग लई। बहू बोली कि सासू जी अब थे अठे ही रहो, पोता को सुख देखो। सासू जना बठे ही रहने लागी। हे बिंदायक जी महाराज, जिसो विधवा मालन ने धन दियो विसो सबने दियो, कहता ने सुनता ने हुकारा भरता ने आपने सारे परिवार की रक्षा करियो। जय श्री राधे।